नमस्कार दोस्वों रोजयना राश्य पल दखने के लिए चैनल को सब्स्क्राइब कर लें शाथी बेल आइकन को प्रेश कर दें ताकि दोस्वों आपकी राश्य से जुड़ी से भी जानकारियां शब्से पहले आप तक पहुंशके और आप उन्हें देखकर अपने जीवन क उत्तम शुकों का लाब ले शुकें तो आई दोस्वों सके इशाथ आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 29 मई दोजरबायश के आपके राश्य फल के बारे में सबसे पहले दोस्वों जिनका भी यश्मे बढ़ते हैं या फिर एनवर्सरी है आप शबी को मारत या आपके लिए भागी चले होगा दोस्वों या शुमें आपका लगलायब स्वास करियर और धन के सदे केश रहेंगी साथी दोस्वों वीडियो के मत में आप शुबी के लिए बहुत यच्छे बिजार दे गए हैं जोने आप ज़रू देखेगा आपको काफिर चलेगा तो आफ दोस्वों बात करते हैं दोस्वों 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 बात करते हैं दोस्वों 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 दो दोस्तों कमजोर व्यक्ति कभी छमा नहीं कर सकता छमा करना शक्तिसाली व्यक्ति का गुन है जब आप माप करते हैं तब भूत को नहीं बदलते लेकिन आप निश्चित रूप से भष को बदल देते हैं अपने दुस्मनों को छमा कर दीजिए पर कभी उनके नाम मत भोलिए दोस्तों छमा एक एशा उपहार है जो हम स्वेंग को देते हैं छमा प्रेम का अंतिम रूप है दोस्तों एक दोस्त को छमा करने की अपेक्षा एक दुस्मन को छमा करना आशान है कोई वहां तक माप करता जहां तक वो प्यार करता है दोस्तों बदला लेने के बाद दूस्मन को छमा कर देना बहुत ही असान होता है दोस्तों वो जो दूसरों को छमा नहीं कर सकता वो उस पूल को तोड़ देता है जिसे उसे पार करना था क्योंकि हर व्यक्ति को छमा पाने की आवश्रकता भी होती है तो चलिए इसे की साथ बात करते हैं आज की राशीफल की देनी राशीफल दोस्तों यह में दौण दूप तदा मेहनत के अधिता रहेगी प्रन्तु कार की शफलता आपकी धकान को भी यह में दूर कर देगी किसी जरुतमंद मिद्र की मदद से आत्मिक शांति की भी प्रा आरती आलाश की वजह से अपनी पढ़ाई पर ध्यान नहीं दे पाएंगे तो दोस्तों इस समय आपको इससे शावधन रहना है शंतां से समय है आपके लिए किसी भी परकार की यात्रा करने से आपको बचना चाहिए क्योंकर इंसे कोई उतना अच्छा आपको लाब नहीं म अगहारे में बिल्खुल भी रिक्त ना लें पेसास है तक बना रहेगा लेकिन किसी को आंस्योह आपको मद्त प्राप्त हो वthey और यह जो आपके लिए फाइदमन होगी लेकिन दोस्तों किसी की मदद आपको प्राप्ट हो शकती है मित्रों के शाथ आपके प्रती गलत भीमी बढ़ने के विजशने आपको दूख भी हो सकता है और इसको प्राण दूख में आपको बता दें कि रायनितिक तता श्माजिक दाइरा भी आपका यश्मे बढ़ेगा पिछले कोश्मे से रुके हुए कालियों में भी गती आएंगी दोस्तों आपको बदा दें कि बच्चों की समस्याओं के शमधान में आपका श्योग उनके लिए बहुत अधिक उचित रहेगा घर की वैस्ता उचित बने रहेगी दोस्तों पढ़ाएं के अपके बहुत रहेगे और इसको बदा दें कि जो बातें आपके शाथ गलत हो रही है दोस्तों बातों के खिलाफ आवाज उठाना आपको इसमें सिखना पड़ सकता है क्योंकि दोस्तों यश्में आप अपनी भावनों को अपने अंदर ही दबाकर रखने के उजश्य ना आप प्रिस्तित्यु में बदलाव देख पा रहे हैं ना ही विचारों में शकारत मता तो दोस्तों इन पर जरूर ध्यान दें दोस्तों आपको बदा दें कि बच्चों की तरफ अधिक ध्यान देने की आपको अफश्यक्ता होने वाली है और इसको प आपको प्राप्त होगी घर के रकरकावत था साथ सज्जा संबंदी कारियों में भी खुश्णमा समय वहतिक दोने वाले हैं कोई पूराना जगड़ा दोबारा उभर शकता है इस बात का ध्यान रखें इसलिए दोस्तों इसमें बहतर होगा कि पूराने बिती बातें वर्त जो लोग आपके खिलाफ हैं दोस्तों आपको बता दें कि उनको भी आपके पक्षमें आप कर पाएंगे वह दोस्तों अपने ज्यान का और अनुभाव का पूरा इस्तुमाल यश्में आपकर भी पाएंगे दोस्तों आपको बता दें कि दूसरों के मारदर्शक बनने के ल अच्छे आपके शामने तो आएंगे प्रन्तु इसके शाथ ही दूस्तों आएके श्रोद भी बढ़ने बढ़ने चे आपकी आर्थिक समस्या कम हो जाएगी वह दूस्तों किसी सम्मेलन या पर शमारों में जाने है तो आपको अमंत्रिन भी प्राप्त हो सकते हैं संतार के सिक अवश्त रखें यह आपके लिए बैतर होंगे और इसके प्राण दूस्ते हैं आपके श्रमें होंगी आपके दिन चरह के लिए जो श्रमी होंगे दोस्तों आपको बदा दें कि बार बार तकलिपों का श्रमन होने की विज़र से आपके अंदर कि जो सकार्तमक भावना है उनमें थोड़ी कमी हो रही है जिसे दोस्तों आपको आगे बढ़ने में कमी हो रही है शादी दोस्तों जो लोग आपके करीब आने की कोशिक कर रहा है उनको अपने वहवाश से दूर न ढखे ले यह आपके लिए बैतर होने वाली है इसको प्रांदो सेश में आपकी केरियर को लेकर बात करें तो दोस्तों इन्यवेश मेनेजमेंट से जुड़े जो भी लोग है को बड़ा काम प्राप्स करने के लिए अधिक मेहनत करने की आवश्चता होंगी इसको प्रांदो सेश में आपकी केरियर के लिए जो समय होंग दोस्तों किसी उल्जन में भी आप यह में पढ़ सकती हैं वह वाइशाय के लिए जो समय होगे दोस्तों आपको बदा दें कि वह वाइशाय में कुछ नए अनुमन आपको विक्सित होंगे प्रंदों उनकी उचित प्रिणाम मिलने में कुछ समय भी लगीगा घर के किसी वाइशाय के लिए जो समय होगे दोस्तों आपको बता दें कि वह वाइशाय में अगर कुछ नवी करण या फिर उस्तार शमंदी उजना बन रही है तो दोस्तों उस पर विसेश रूप से आपको ध्यान के दिर्द रखना चाहिए यसमें गरेस्तितियां आपके पक्ष में है प्रतु दोस्तों निवी शमंदी कारि में आपको कोई फैसला लेने से पहले उस पर सोच भीजार अवश्क करना चाहिए यह आपके केरेट के लिए इसमें बैठर होंगे और इसको प्रण दोस्तों दोस्तों आपको बता दें कि कार शेतर में अपने परतिदोंदिय की ग अपने लक्षियों को पूरा करने में भी शमत रहेंगे जिसी दोस्तों आपके अंदर आत्मिक खुशी की भी प्राप्ति होने वाली है और इसको प्रांत उसे यह में आपकी लव लाइब करकर बात करें तो दोस्तों यह में अत्यतिक व्यस्ता के बावजूत घर परिवार के आपको शमय निकालना पारिवनिक शमंदों को और दिक मजबूत करेगा किसी मंगली कारेश अधियों और भी बंसटी है उसको प्राप बाहतर होगा कि दुसरे की दूसरे का जो है परिवार पर नहोंने दे यह आपके परिवार के लिए आपके लव लाइफ के लिए आपने दोस्तों आपको बता दें कि ब्यवाइक शमद यश्मे मदूर रहेंगे प्रंतु मित्रों के शाथ अधिक मेल जोल रखना आपसे शमदों में परिशानियां उत्मा ने कर सकता है तो दोस्तों इससे आप थोड़ी दुरी बनाने के कोशिश करें यह भी आपके लव लाइप क खटासा सकते हैं तो दोस्तों इन से आप साबधान रहें स्वास्तों उत्तया करें थो यह भी आपको बता दें कि तकान और में पर आराम भी पर आप यश्मे आपके कि बहतर रहने वाले हैं इसको बदा दें कि वाद में अपने शवास्त का अवच्छ से द्यान रखें यह आपकी लिए प्हतर होंगे तो इन सभी चीजों पर ध्यान दें और घॉल्सका स्वास्ताली रगा हरा और बाग शाली अंक रहे प्रिगा चार